हेलो बच्चों and welcome back to the series of concepts of chemistry in three minute. जी हाँ, पिछले वीडियो में जिन जो बच्चे नए आज इस चैनल पे आए हैं उनको बता दूं कि पिछले वीडियो में मैंने ये क्वेश्चन दिया था जो आपके सामने बोर्ड पे है और उसका आंसर काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट बॉक्स में दिया है। तो देखते हैं आज जितने बच्चों ने आंसर किया उनमें से कितने लोगों का सही हुआ। तो क्वेश्चन क्या था एक बार मैं रिपीट करूंगा आपके लिए कि इनमें से जितने कॉन्फ़िगरेशन को रिप्रेजेंट किया गया है, मैंने यहाँ पे कार्बन का कॉन्फ़िगरेशन लिखा है और पूछा था कि ये जो टू पी टू है उनको इनमें से कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जो करेक्ट है रिप्रेजेंटेशन के। तो बच्चों जिन लोगों ने आंसर किया कि सिर्फ ए करेक्ट है उनका आंसर गलत है। रियलिटी में ए भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, डी भी करेक्ट है, सिर्फ एक ही गलत आंसर है, वो कौन सा है? ई। सिर्फ ई गलत है। ए बी सी डी ये चारों करेक्ट है। अब आप बोलोगे कैसे करेक्ट है सर, थोड़ा एक्सप्लेन करिए। तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। आप देखिए जब भी आप कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो one S two, two S two तो एनर्जी के हिसाब से यानी ऑफबाउ प्रिंसिपल के हिसाब से आप कर देंगे। फिर two P two, two P two यानी कि जब हमारे पास पी सबशेल है जिसके अंदर कितने ऑर्बिटल होते हैं, तीन तीन, कौन कौन से, P X, P Y and P Z. इन तीनों ऑर्बिटल में जब हम इलेक्ट्रॉन के फिलिंग की बात करते हैं तो उनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल जिसको हम हुंड्स रूल के नाम से जानते हैं उसका ध्यान रखते हुए, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। अच्छा, ये पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल सबसे आसान चीज होती है। उसको अगर आपको चेक करना हो कि पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल फॉलो हो रहा है या नहीं, तो आप ये चेक करो कि क्या किसी एक ऑर्बिटल में, जी हाँ एक ही डब्बे के अंदर, एक ही ऑर्बिटल के अंदर अगर दो इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन से हैं तभी वो रूल वॉयलेट होगा। No two electron can have the same spin, same state of same set of all four quantum numbers, और वो चारों क्वांटम नंबर का सेट तभी सेम होगा जब एक ही बॉक्स के अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन सेम ही स्पिन से हो जाए। अगर ये नहीं है तो पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल वैलिड है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप एक ही बॉक्स में ऊपर नीचे कर दोगे तो डेफिनेटली वैलिड है। तो इसमें आप देखो इन सभी में से किसी में भी पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल मैंने वॉयलेट नहीं कराया, ये अलग-अलग डब्बों में अलग-अलग ऑर्बिटल्स में यहाँ पे प्रेजेंट है। तो दूसरी बात कौन सी आई, Hund's rule of maximum multiplicity. Hund's rule of maximum multiplicity के हिसाब से जब भी आप इलेक्ट्रॉन को डीजनरेट, डीजनरेट, जब भी आप इलेक्ट्रॉन को डीजनरेट ऑर्बिटल्स, डीजनरेट यानी इक्वल एनर्जी के ऑर्बिटल्स में जब आप फिल करते हो तो आपको ऐसे फिल करना है जिससे उसकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी मैक्सिमम आए। अब ये स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या है, तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी को हम लिखते हैं कैसे, two times of total spin प्लस वन, ये आता है स्पिन मल्टीप्लिसिटी। अब बताओ फर्स्ट के केस में अगर मुझे स्पिन निकालना हो, टोटल स्पिन, तो दो इलेक्ट्रॉन है, दोनों का plus half and plus half, total कितना आ गया ये वन। अब आप वन यहां रख दो, यहां वन रख दो, मॉड ले लो, two into one plus one कितना आ जाएगा थ्री। उसी तरीके से इसका चेक करो आप, अगेन हाफ प्लस हाफ, इसका भी वन आया तो इसका भी स्पिन मल्टीप्लिसिटी वही आया। यहां पे आप करोगे तो बच्चों मॉड लेना है माइनस हाफ माइनस हाफ, क्योंकि वो तो एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, राइट। तो माइनस हाफ माइनस हाफ यहां करोगे और उसका मॉड ले लोगे, माइनस हाफ माइनस हाफ, ये दोनों मिला के माइनस वन होगा, इसका आप मॉड ले लोगे वन आ जाएगा। Again two times of mod S plus one की वैल्यू फिर से थ्री आ जाएगी। लेकिन ये एक ऐसा केस है जहां पे स्पिन का वैल्यू क्या है, टोटल स्पिन का वैल्यू क्या है, plus half and minus half, तो ये दोनों मिलके क्या आ जाएगा जीरो, जिसके वजह से इसमें स्पिन मल्टीप्लिसिटी सिर्फ और सिर्फ वन आएगी। बाकी तीन के केस में, बाकी चारों के केस में कितना आया थ्री और इस केस में कितना आया वन। तो हुंड्स रूल के हिसाब से वैसे कॉन्फ़िगरेशन को हम फॉलो करेंगे जिसकी मल्टीप्लिसिटी मैक्सिमम हो। तो आंसर ये सब के सब करेक्ट हैं, तो answer A B C D. अच्छा, कई सारे बच्चे ये बोलते हैं सर पहले पहले डब्बे में भरना चाहिए फिर दूसरे में भरना चाहिए। ऐसा नहीं है, क्योंकि ये सबकी एनर्जी इक्वल है, इस वजह से हम इसको कहीं पे भी भर सकते हैं किसी भी ऑर्डर में। आप चाहो तो पहला इलेक्ट्रॉन यहां, फिर यहां, फिर यहां, क्योंकि इन तीनों का एनर्जी इक्वल है। I hope आपको ये चीज समझ आया होगा, और अगर आपको ये समझ में आ रहा है तो अपने बच्चों, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Till then, thank you so much.